हेलो स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? और आज जो है से हमने कैसे हैं, जो आज हमने जो है से क्या है 10TH CLASS का बायोलॉजी से एक चैप्टर का नाम है नियंत्रण एवं समन्वयन, जो उससे क्या है कुछ OBJECTIVE QUESTION लेकर आए हैं जो 2021 एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, आइए इसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है क्या दिया है कि हार्मोन स्रावित होता है, तो हार्मोन जो है स्रावित किससे होता है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि हार्मोन स्रावित होता है अंतःस्रावी ग्रंथि से स्रावित होता है। ठीक ना, तो यानी आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ठीक ना, क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर 2 दिया है क्या कि ग्वाइटर अथवा घेंघा पनपता है, यानी ग्वाइटर अथवा घेंघा पनपता है वह किससे पनपता है? मतलब चीनी की कमी से होता है, कि आयोडीन की कमी से होता है, कि रक्त की कमी से होता है, कि मोटापा से के माने कमी से होता है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आयोडीन की कमी से होता है। यानी कि राइट आंसर आपका हो जाएगा क्या, आपका राइट आंसर हो जाएगा कि आयोडीन की कमी से होता है, यानी कि बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि थोरेक्सिन, थायरोक्सिन का स्रावन कहाँ से होता है? थायरोक्सिन का स्रावन कहाँ से होता है? तो आपका ऑप्शन में दिया है ए में थायराइड से, बी में दिया है एक्रीज से, सी में दिया है ब्रिक से, डी में दिया है ब्रिसन से। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थायराइड से हो जाएगा। किससे हो जाएगा, थायराइड से हो जाएगा। किससे होगा, थायराइड से। अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर 4 कि मानव में डायलिसिस थैली है, मानव में डायलिसिस थैली है क्या है? पहला ऑप्शन ये दिया है नेफ्रॉन, दूसरा न्यूरॉन, तीसरा माइटोकॉन्ड्रिया, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आपका क्या इसमें हो जाएगा, नेफ्रॉन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नेफ्रॉन। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नेफ्रॉन आपका होगा। अगला क्वेश्चन दिया है पांचवा कि भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, माने भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है। तो आपका पहला ऑप्शन दिया है कि उपचयन है, दूसरा दिया है संयोजन है, तीसरा दिया है अपचयन है, चौथा दिया है विस्थापन है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपचयन हो जाएगा। ठीक ना, क्या हो जाएगा, उपचयन, यानी कि राइट आंसर ए होगा।
अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सा पादप नियंत्रक फल बेचने वाले, कौन सा पादप नियंत्रक फल बेचने वाले वालों द्वारा उपयोग किया जाता है? माने कौन सा पादप नियंत्रक फल बेचने वालों द्वारा उपयोग किया जाता है? तो आपका यानी कि दिया है इसमें क्या है, ऑप्शन ए में एब्सिसिक अम्ल, दूसरा दिया है कि जिब्रेलिन, सी में दिया है इथाइलिन और डी में दिया है ऑक्सीजन। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इथाइलिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इथाइलिन आपका आंसर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि वह संरचना जो उद्दीपन की पहचान कराती है कहलाती है। वह संरचना जो उद्दीपन की पहचान कराती है उससे क्या कहते हैं? तो आपका पहला ऑप्शन में दिया है कि ग्राही, प्रभावक, उत्तरदायित्व और चौथा दिया है बेचैनी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्राही हो जाएगा। क्या हो जाएगा राइट आंसर आपका? ग्राही आपका हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में कौन सी एक अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी ग्रंथियां ग्रंथि दो प्रकार की होती है? निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी ग्रंथि दो प्रकार की होती है? तो पहला ऑप्शन ए दिया है क्या अग्नाशय, दूसरा दिया है थायराइड, तीसरा दिया है पैराथायराइड, चौथा दिया है प्यू प्यूट प्यूटरी प्यूटरी ग्रंथि। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अग्नाशय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा अग्नाशय, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर नाइन, <clears throat> कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि वृक्क के दोनों ओर ऊपर स्थित होते हैं? कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि वृक्क के दोनों ओर ऊपर स्थित होते हैं? तो आपका पहला ऑप्शन दिया है गोनेडस, दूसरा दिया है प्यूटरी, तीसरा दिया है अग्नाशय, चौथा दिया है एंड्रीनल। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एंड्रीनल आपका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एंड्रीनल। अगला क्वेश्चन दिया है कि जीवों में ध्वनि ग्रहण करने के लिए संवेदी अंग है। जीवों में ध्वनि ग्रहण करने के लिए संवेदी अंग है, माने कौन सा अंग है? तो आपका पहला ऑप्शन दिया है प्रकाशग्राही, दूसरा दिया है कि धर्मग्राही, तीसरा दिया है श्रवणग्राही, चौथा दिया है स्पर्शग्राही। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
श्रवणग्राही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? श्रवणग्राही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि वृक्क के ऊपर स्थित अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, माने वृक्क के ऊपर स्थित अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, वह क्या है, वो कौन सा ग्रंथि है? तो आपका पहला ऑप्शन दिया है पीयूष ग्रंथि, दूसरा दिया है पिनियल ग्रंथि, तीसरा दिया है अधिवृक्क ग्रंथि और चौथा दिया है इनमें से कोई नहीं, ठीक ना, नन ऑफ दीज. तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अधिवृक्क ग्रंथि, यानी कि अधिक अधिक ग्रंथि क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर में? अधिक ग्रंथि आपका हो जाएगा, ठीक ना, सी आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है अधिकतर पादप नियंत्रित अधिकतर पादप नियंत्रक उत्पन्न होते हैं, किसमें होते हैं? ए में दिया है बढ़ते तने के अग्रभाग पर, बढ़ दूसरा दिया है कि बढ़ती जड़ के अग्रभाग पर, सी दिया है फ्लोएम की सह सहवन सहवनी नलियों पर, और चौथा दिया है कि ए और बी दोनों। तो आपका राइट आंसर क्या है इसमें हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों हो जाएगा, मतलब कि आपका डी हो, यानी कि बढ़ते तने के अग्रभाग पर भी आपका हो जाएगा और फिर क्या है, बढ़ती जड़ के अग्रभाग पर भी हो जाएगा, यानी कि आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि बीज रहित फलों के बनने को कहते हैं, बीज रहित फलों के बनने को कहते हैं, क्या कहते हैं? अनिषेचक फलन, दूसरा दिया है अनिषेचक अंडपी, तीसरा दिया है अग्र प्रभाविकता और चौथा दिया इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अग्र प्र, अग्र प्रभाविकता होता है। क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? अग्र प्रभाविकता होता है, ठीक ना, सी। यानी कि अगला क्वेश्चन दिया है आपका क्या, निम्नलिखित में से पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? तो ए में दिया है इंसुलिन, बी में दिया है थायरोक्सिन, सी में दिया है एस्ट्रोजन, डी में दिया है साइटोकाइनिन। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? साइटोकाइनिन। क्या हो जाएगा? साइटोकाइनिन। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो आपका ए में दिया है दुमिका, बी में दिया है सिनेटिक दरार जिसको बोलते, बोलते हैं क्या, सिनेप्स भी इसको कहते हैं, और सी में दिया है एक्सजॉन, ठीक ना, डी में दिया है आवेग। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
<clears throat> आपका राइट आंसर हो जाएगा सिनेटिक दरार। क्या हो जाएगा? यानी कि बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? सिनेटिक दरार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि मस्तिष्क उत्तरदायी है। मस्तिष्क जो है से क्या उत्तरदायी है, वो किसके लिए उत्तरदायी है? तो पहला ऑप्शन दिया है सोचने के लिए, बी दिया है हृदय संपदन के लिए, सी दिया है शरीर का संतुलन बनाने के लिए, और चौथा दे दिया उपयोग सभी के लिए। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी कि सभी के लिए हो जाएगा, ठीक ना। यानी कि सोचने के लिए भी होगा और हृदय संपदन के लिए भी हो जाएगा और शरीर का संतुलन बनाने के लिए भी हो जाएगा। यानी कि राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बहुकोशिकीय जीवों में निम्न में से किस प्रकार का समन्वयन पाया जाता है? बहुकोशिकीय जीवों में निम्न में से किस प्रकार का समन्वयन पाया जाता है? तो आपका ए में आपका ऑप्शन दिया है रासायनिक समन्वयन, बी में दिया है तंत्रिका समन्वयन, सी में दिया है उपयुक्त दोनों, और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी कि उपयुक्त दोनों, मतलब रासायनिक समन्वयन भी हो जाएगा आपका और फिर क्या तंत्रिका समन्वयन भी आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है बीस, तंत्रिका कोशिकाएं कितने प्रकार की होती है? तंत्रिका कोशिकाएं जो है वह कितने प्रकार के होते हैं, ठीक ना। तो आपका ए में दिया वन, बी में दिया है टू, सी में दिया है थ्री, डी में दिया फोर। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? थ्री। कितना हो जाएगा? थ्री हो जाएगा, यानी कि सी आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? क्वेश्चन नंबर इक्कीस, प्रतिवर्ती चाप कहाँ बनते हैं? प्रत-, प्रतिवर्ती चाप कहाँ बनते हैं? तो ए में दिया है मेरुरज्जु, बी में दिया है मस्तिष्क, सी में दिया है पेशीय ऊतक, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या? मेरुरज्जु हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मेरुरज्जु आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि शरीर की प्रधान नियंत्रक ग्रंथि किसे कहा जाता है? शरीर की प्रधान नियंत्रक ग्रंथि किसे कहा जाता है? तो आपका ए में दिया है ऑप्शन में जनन ग्रंथि, बी में दिया है पीयूष ग्रंथि, सी में दिया है थायराइड ग्रंथि, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा पीयूष ग्रंथि। क्या हो जाएगा? पीयूष ग्रंथि आपका हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है आपका क्या, अंतःस्रावी ग्रंथियां होती है। अंतःस्रावी ग्रंथियां जो है से होती है किसमें होती है? नालिका विहीन होती है कि नली नलिका युक्त होती है, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नलिका विहीन होती है।
नलिका क्या है? विहीन होती है। चूँकि अंतःस्रावी ग्रंथियाँ के लिए कोई नाली की आवश्यकता नहीं होती है, वो ब्लड के माध्यम से सभी ग्रंथियाँ जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान क्या है, आवागमन करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? पच्चीस, थायराइड थायराइड ग्रंथि की अल्पक्रियता के कारण कौन सा रोग उत्पन्न होता है? थायराइड ग्रंथि की अल्प अल्पक्रियता के कारण कौन सा रोग उत्पन्न होता है? तो आपका पहला दिया ऑप्शन में ऑटोमनता, बी में दिया है ऑटो ऑटो अल्पक्रियता, सी में दिया है मिक्सडीमा और डी में दिया है ये सभी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी हो जाएगा, यानी कि आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है छब्बीस, अग्नाशय द्वारा निम्न में से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? अग्नाशय द्वारा निम्न में से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो आपका पहला ऑप्शन दिया है इंसुलिन, ग्लूकोगॉन, सी में दिया है दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दोनों। क्या हो जाएगा? दोनों हो जाएगा, यानी कि इंसुलिन भी ग्लूकोगॉन भी हो जाएगा, इसलिए आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि पत्तियों का सत्ताईस, पत्तियों का मुरझाना किस पादप हार्मोन के कारण संभव हो पाता है? तो पहला ऑप्शन आपका दिया है जिब्रेलिन, बी में दिया है साइटोकाइनिन, सी में दिया है एब्सिसिक अम्ल और डी में दिया है इसमें सभी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। क्या हो जाएगा? सी आपका हो जाएगा, यानी कि एब्सिसिक अम्ल हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, स्रावित होने वाले हार्मोन का समय और मात्रा किस क्रियाविधि द्वारा नियंत्रित की जाती है? माने स्रावित होने वाले हार्मोन का समय और मात्रा किस क्रियाविधि द्वारा नियंत्रित नियंत्रित की जाती है? तो आपका पहला ऑप्शन दिया है श्रवण, दूसरा दिया है परिशोधन, तीसरा दिया है अनुक्रिया, और डी में दिया है पूर्ण भरण। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पूर्ण भरण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पूर्ण भरण आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि जड़ का अधोगामी वृद्धि है, जड़ का अधोगामी वृद्धि क्या है? ए में ऑप्शन दिया है प्रकाश अनुवर्तन, बी में दिया है गुरुत्वानुवर्तन, सी में दिया है जला अनुवर्तन, डी में दिया है रासायनिक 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 अनुवर्तन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुरुत्व अनुवर्तन। क्या हो जाएगा? गुरुत्व अनुवर्तन। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? तीस, पॉन्स मेडुला और अनुमस्तिष्क क्या है? तो मतलब आपका पहला ऑप्शन दिया है कि अग्र मस्तिष्क का हिस्सा है, मध्य मस्तिष्क का हिस्सा है, पश्च मस्तिष्क का हिस्सा है, प्रमस्तिष्क का हिस्सा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पश्च मस्तिष्क का हिस्सा है। क्या हो जाएगा? पश्च मस्तिष्क का हिस्सा है, यानी कि सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है इकतीस, निम्नलिखित में कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है? तो ए में ऑप्शन दिया है वमन, बी में दिया है चबाना, सी में दिया है लार आना, डी में दिया है हृदय धड़कना। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चबाना। क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका बी हो जाएगा चबाना, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है अवटु ग्रंथि को थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए क्या आवश्यक है? अवटु ग्रंथि को अवटु ग्रंथि को थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए क्या आवश्यक है? तो ए में आपका ऑप्शन दिया है सोडियम, बी में दिया है क्लोरीन, सी में दिया फास्फोरस, इनमें से और डी में दिया इनमें से सभी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोडियम। क्या हो जाएगा? सोडियम आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या, मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है? अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, इनमें से सभी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुमस्तिष्क। क्या हो जाएगा? अनुमस्तिष्क आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया है पादप हार्मोन साइटोकाइनिन सहायक है, किसमें सहायक है? पहला ऑप्शन दिया है प्ररोहण के अग्रभाग की लंबाई में वृद्धि के लिए, बी में दिया है तने की वृद्धि के लिए, सी में दिया पादप का प्रकाश की ओर मुड़ने के लिए, इनमें से सभी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्ररोहण, प्ररोहण के अग्रभाग की लंबाई के वृद्धि के लिए। क्या हो जाएगा? प्ररोहण के अग्रभाग के लंबाई के वृद्धि के लिए, ठीक ना, होता है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? क्वेश्चन नंबर पैंतीस, अनुकुंचन गति किस पौधे पर प्रमाणित की जाती है? पहला ऑप्शन दिया है छुईमुई पर, दूसरा दिया है घृत कुमारी पर, सी दिया है कैंडुला पर, डी दिया है कैटेक्स पर। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा कि छुई मुई पर। किस पर हो जाएगा? छुई मुई पर जो है से प्रमाणित की गई थी।
अनुकुंचल गति का। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि वृक्क किस तंत्र का भाग है? वृक्क यानी किडनी जो है किस तंत्र का भाग है? तो पाचन तंत्र का, परिसंचरण तंत्र का, उत्सर्जन तंत्र का, श्वसन तंत्र का। तो आपका राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्सर्जन तंत्र का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? उत्सर्जन तंत्र का हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? <clears throat> इंसुलिन सैंतीस, इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग उत्पन्न होता है? ठीक ना। एड्स, बी में दिया है बेरी बेरी, सी में दिया है घेघा, डी में दिया है मधुमेह रोग होता है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मधुमेह रोग उत्पन्न होता है। क्या हो जाएगा? इंसुलिन की कमी के कारण जो है से मतलब मधुमेह रोग उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन दिया है अड़तीस कि खोपड़ी के अग्र सिरे पर स्थित न्यूरॉन को शरीर के विभिन्न भागों से प्राप्त होता है, माने क्या? जल, खून, संकेत, वायु। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? संकेत। राइट आंसर क्या होगा कि संकेत जो है से प्राप्त होता है। अगला दिया है क्या? न्यूरॉन्स के उनचालीस दिया है क्या कि ऑटो ग्रंथि को थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आवश्यक है, माने ऑटो ग्रंथि को थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आवश्यक है। क्या है? पहला ऑप्शन दिया है लोहा, बी दिया है वसा, सी दिया है प्रोटीन, डी दिया है आयोडीन। तो आपका राइट, राइट आंसर क्या हो जाएगा? आयोडीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आयोडीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? क्वेश्चन नंबर चालीस, लीडिंग कोशिका कहाँ मिलती है? लीडिंग कोशिका जो है से कहाँ मिलती है? पहला ऑप्शन दिया है वृषण में, पीयूष ग्रंथि में, अंडाशय में, परावटूब ग्रंथि। तब राइट आंसर क्या हो जाएगा? वृषण में। कहाँ होता है? वृषण में जो है से लीडिंग कोशिका मिलती है। अगला क्वेश्चन दिया है <clears throat> इकतालीस, ऑक्सीजन पादप हार्मोन पौधे के किस क्रिया में सहायता करता है? ऑक्सीजन पादप हार्मोन पौधे के किस क्रिया में सहायक सहायता करता है? तो ए में दिया वृद्धि में, श्वसन में, भोजन में, जनन में। किसमें? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वृद्धि में हो जाएगा। किसमें हो जाएगा? वृद्धि में हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? बयालीस, तंत्रिका तंत्र का भाग है क्या? मस्तिष्क, रीढ़, रज्जु और डी में इनमें से सभी। कौन है? तो इनमें से क्या है? सभी है, ठीक ना। यानी कि मस्तिष्क भी है, तंत्रिका तंत्र के भाग है, और रीढ़ भी है और रज्जु भी है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्या?
तैतालीस, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन एवं रिलैक्स, रिलैक्सिन हार्मोन स्रावित होता है किससे? मतलब ए में दिया है अंडाशय से, बी में दिया है वृषण से, सी में दिया है एड्रिनल ग्रंथि से, डी में दिया है अग्नाशय से। किससे? तो आपका इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? अंडाशय से जो है एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन और क्या है रिलैक्सिन हार्मोन जो है स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? <clears throat> चौवालीस, इनमें से कौन मादा जनन हार्मोन है? इनमें से कौन मादा जनन हार्मोन है? तो ए में दिया है प्रोजेस्ट्रॉन, बी में दिया है एस्ट्रोजन, ठीक ना, सी में दिया है एस्ट्रीडायल, डी में दिया इनमें से सभी। तो इनमें से जो दे दिया है क्या है राइट आंसर आपका सभी हो जाएगा, यानी कि प्रोजेस्ट्रॉन भी हो जाएगा, एस्ट्रोजन भी हो जाएगा और एस्ट्रीडियोल भी हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? पैंतालीस, कुछ जानवर जुगाली करते हैं, वो किसके लिए करते हैं? अब तो ए में दिया है स्वास्थ्य के लिए, दूसरा दिया है बी में भोजन के पाचन के लिए, सी में दिया है दूध बनाने के लिए, डी में दिया इनमें से सभी। तब राइट आंसर क्या हो जाएगा? भोजन के पचाने के लिए। क्या हो जाएगा? भोजन के पचाने के लिए। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? छियालीस, रुधिर दाब तथा हृदय संपदन किस हार्मोन के द्वारा बढ़ता है? तो आपका ए में दिया है प्रोजेस्ट्रॉन, बी में दिया है एस्ट्डियोल, सी में दिया है एंड्रीनल एंड्रिलिन और डी में दिया है रिलैक्सिन। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एंड्रिलिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एंड्रिलिन हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है सैंतालीस, हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण होता है, माने किसमें होता है? तो राइट आंसर आपका ए दिया है ऑप्शन में तंत्रिका द्वारा, बी में दिया है रसायन द्वारा, सी में दिया है तंत्रिका एवं रसायनों द्वारा और डी में दिया इनमें से सभी। तो किसमें होता है? तो तंत्रिका एवं रसायनों द्वारा होता है। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तंत्रिका एवं रसायनों द्वारा होता है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है आपका क्या कि एब्सिसिक एसिड किस तरह का रसायन है? एब्सिसिक एसिड जो है किस तरह का रसायन है? तो ए में दिया है ऑक्सीजन की तरह, जिब्रेलिन्स की तरह, सी में दिया है साइटोकाइनिन की तरह और डी में दिया है वृद्धि वृद्धि रोधक की तरह। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वृद्धि रोधक की तरह होता है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन दिया है क्या उनचास कि बीज रहित पौधे के उत्पादन में, बीज रहित पौधे के उत्पादन में ये सहायक होते हैं। कौन सहायक इसमें होते हैं? साइटोकाइनिन होता है ए ऑप्शन, बी में दिया है ऑप्जिन, सी में दिया है जिब्रेलिन्स, डी में दिया है ऑक्सिन एवं जिब्रेलिन्स दोनों। तो आपका राइट, राइट आंसर क्या हो जाएगा? <clears throat> डी हो जाएगा, ऑक्सिन एवं जिब्रेलिन्स दोनों हो जाएगा। कौन हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा कि ऑक्सिन एवं जिब्रेलिन्स दोनों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर पचास, इनमें से कौन फल पकाने के लिए प्रयुक्त होते हैं? तो ए में ऑप्शन दिया है ऑक्सिन, बी में दिया है जिब्रेलिन, सी में दिया है एथिलीन और डी में दिया है साइटोकाइनिन। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिब्रेलिन्स। क्या हो जाएगा? जिब्रेलिन्स हो जाएगा। चलिए आज बहुत ही मस्त क्वेश्चन है जो मतलब दो हज़ार इक्कीस एग्जाम के लिए है। और अगर वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद।